दिल्ली में कोरोना संक्रमन के मामले लगातार कम हो रहे हैं लेकिन सावजनिक जगो पर प्रिशासनिक इंतजाम की कोई खास विवस्था नहीं है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर बाहर से आने वाले यात्रियों की कोई जाच नहीं हो रहे हैं देखिए हमारे सम्मादतार रजनीश रंजन के रिपोर्ट जो रैपिड एंटीजन टेस्ट है वो यहां पर हो रहा है क्योंकि पहले इस तरह की बेवस्था नई दिल्ली स्टेशन और बाकी जगों पर होती थी लेकिन आप देखें कि लोग एकदम बेफिक्र होकर स्टेशन से बाहर निकल रहे हैं और बिना किसी जाच के यह दिल्ली शहर में प्रवेश करेंगे निश्ची तोर पर एक बहुत बड़ा खतरा हो सकते हैं क्योंकि इन लोगों की कोई जाच हुई नहीं है और ये लोग अपने घरों में दफ्तरों में या जहां भी जाएंगे वहां पर एक थ्रेट जरूर लेकर जा सकते हैं धीरे धीरे लापरवाई यहां पर बढ़ती हुई नजर आ रही है 15 दिन पहले तक दिल्ली की हालत बहुत गंबीर थी बहुत दैनिये इस्तिति दिल्ली की हुई थी लेकिन एक बार फिर जब केस कम आने लगे हैं तो आम लोगों के साथ-साथ जो प्रशाशन की लापरवा झाल